FITTERTV YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चलिए दोस्तों, बात करेंगे apprenticeship के बारे में। तो काफ़ी सारी आप हमारे चैनल पर इस वक्त वीडियो देख रहे होंगे, भर भर के जॉब्स और apprenticeship वगैरह आ रही हैं, प्राइवेट भी और सरकारी भी। तो उसी तरीके से ये आपके सामने एक और अपडेट है। ये फ़िलहाल rites, आपने नाम सुना होगा, R I T E S limited, जो कि देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में ऊपर, अ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेस। तो ये भी भारत सरकार का उपक्रम है, जो कि गुड़गांव में यहाँ पे लिखा हुआ है एड्रेस वगैरह। तो ये देखिए हेडिंग पड़ी है एंगेजमेंट ऑफ अप्रेंटिस, जो कि डेट ऑफ पब्लिकेशन यानी 22 अप्रैल को ये पब्लिश हुआ है। ओपनिंग ऑफ डेट यानी ये जो लिंक वगैरह ओपन होना इसका फॉर्म भरने का, वो भी 22 तारीख से ही है। और लास्ट डेट आपकी यहाँ पे रहेगी, जो क्लोजिंग डेट है सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन की, वो है 12 मई। तो ये अभी आपके साथ काफ़ी समय है, अबाउट वन मंथ का समय है आपके साथ। तो फ़िलहाल ये क्या है, देखिए आगे चलिए बढ़ते हैं। ये कुछ टैब आपके सामने दिख रहे हैं जहाँ की apprenticeship कैटेगरी लिखा हुआ है। तो ग्रेजुएट apprenticeship है, diploma की अप्रेंटिस है और ट्रेड अप्रेंटिस है। तो ग्रेजुएट आप समझ गए बीटेक वगैरह, और diploma आपको मालूम है पॉलीटेक्निक वगैरह, और ट्रेड आपका यानी आईटीआई पास स्टूडेंट्स के लिए। तो सभी के लिए यहाँ पे है, कोई दिक्कत नहीं होगी। हर तरीके का स्टूडेंट यहाँ पे फॉर्म भर सकता है जो भी टेक्निकल एजुकेशन से बिलोंग करता है। तो बात करते हैं स्टाइपेंड की। तो जो ग्रेजुएट apprenticeship है उनको चौदह हज़ार रुपये मिलेगा पर मंथ। diploma अप्रेंटिस जो हैं ट्रेनी उनको बारह हज़ार, और जो आईटीआई वाले बच्चे हैं उनको दस हज़ार पर मंथ मिलेगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप सभी को मालूम ही है। ग्रेजुएट apprenticeship के लिए आपको चाहिए बीई या बीटेक। उसके बाद अगर आप इंजीनियर हैं, इंजीनियरिंग ट्रेड से हैं सॉरी, तो और उसके बाद अगर आप नॉन इंजीनियरिंग हैं यानी बीए, बीबीए या बीकॉम, तो उनके लिए भी यहाँ पे apprenticeship है। फिलहाल दोनों की आपके सामने वैकेंसी भी लिखी हुई है, 76 हैं ग्रेजुएट के लिए और 20 हैं नॉन इंजीनियरिंग ग्रेजुएट के लिए। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, diploma के लिए आपको इंजीनियरिंग diploma चाहिए और 15 आपके लिए पोस्ट हैं। और उसके बाद ट्रेड अप्रेंटिस यानी आईटीआई बच्चों के लिए 35 हैं। तो टोटल 146 वैकेंसीज़ हैं यहाँ पे आपके सामने। आगे चलेंगे, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप समझ गए, जिसको जिस पोस्ट में भी फॉर्म भरना है उसको उसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो होनी चाहिए उनके पास। पास आउट यहाँ पे मांगे गए हैं दोस्त। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर हम बात करें तो ये यहाँ पे आपके सामने है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा जानकारी दी हुई है, काफ़ी लंबा जो है यहाँ पे सब इंस्ट्रक्शंस वगैरह है। How to apply के लिए यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट में कई सारे लिंक दिए हुए हैं। तो फ़िलहाल अगर आप इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करना चाहें तो हमारे official FITTERTV Telegram channel से जाके डाउनलोड कर सकते हैं काफ़ी ईजिली। वहाँ पे आपको और भी इन्फॉर्मेशन हम शेयर करते हैं, पिक्स वगैरह हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशंस हैं। तो इस तरीके की चीज़ें हम आपको वहाँ पे शेयर करते हैं, तो वो आप जाके आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। फिर उसके बाद देखिए सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो वो आपके सामने है, यहाँ पे आराम से आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शंस भी आपके सामने है, यहाँ पे देखिए जो हाईलाइट किया हुआ है उसको मैं ज़रूर पढ़ता हूँ, duration of the apprenticeship training. तो देखिए यहाँ पे apprenticeship training only for the one year and shall not be extended. तो ये आप सभी को मालूम है apprenticeship की जो ड्यूरेशन होती है वो एक साल की ही होती है, इससे ज़्यादा की नहीं होती दोस्तों। उसके बाद आगे चलेंगे, ये देखिए कम्युनिकेशन विद rites, तो इस तरीके के ये सब डिटेल्स वगैरह आपको दी हुई हैं। अगर आपको कोई भी डिटेल्स की ज़रूरत पड़ती है तो आपके साथ ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है। उसके बाद देखिए नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ के हिसाब से जो आपकी पोस्टिंग होगी उसकी प्लेसेस कहाँ हैं, कौन सा डिवीज़न होगा, किस तरीके का वैकेंसी कहाँ कहाँ पे है, उसके लिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट के नीचे आप सभी को काफ़ी सारा डिटेल्ड जानकारी दी गई है। तो ये आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं आराम से। ये देखिए मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, तो इस तरीके से ये है। देखिए, और कैटेगरी वाइज आप किस कैटेगरी में आते हैं, जनरल, अनरिजर्व्ड, सी एस टी, उस तरीके से यहाँ पे सारा डिवाइड किया गया है, आप आराम से जाके पढ़ सकते हैं। उसके बाद ये देखिए इस तरीके से काफ़ी सारी विस्तृत जानकारी है और ये बहुत ही अच्छा होता है जब इस तरीके से आपको डिटेल्ड जानकारी मिल जाती है। कई बार ऐसे डॉक्यूमेंट्स या नोटिफिकेशन पब्लिश होते हैं जिसमें जानकारी थोड़ी कम होती है, तो स्टूडेंट्स को समझने में काफ़ी दिक्कत होती है, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे भर भर के जानकारी है दोस्तों, तो आपको किसी भी तरीके की कन्फ्यूज़न और किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होगा। तो ये इस तरीके से ये सब है आपके सामने। फ़िलहाल ये ऑफिशियल लेटर और इस तरीके का कुछ एप्लीकेशन फॉर्म है आपके सामने, तो ये आप ऑनलाइन जब भरेंगे तो आपको समझ में आएगा। फ़िलहाल इस तरीके से है। तो इस तरीके से अब मैंने आपको सभी पूरी जानकारी दी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।